हेलो एवरीवन, आज है थर्ड नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Syncom Formulations के बारे में। छोटी सी फार्मा कंपनी है, आठ रुपए से भी नीचे ये शेयर जा चुका है। कोविड के वक्त एक बहुत बड़ी तेजी इसने दिखाई थी, क्योंकि कोविड के वक्त जिन चीज़ों की सबसे ज़्यादा कमी हो गई थी, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, वो छोटी-छोटी चीज़ें बनाने का काम ये कंपनी करती थी। इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट एकदम से शूटअप हो गए थे कोविड के वक्त, लेकिन उसके बाद धीरे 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 इनके प्रॉफिट में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली और अब नॉर्मल प्रॉफिट इनका देखने को मिल रहा है। और यही वजह भी है कि शेयर प्राइस भी तेज़ी से लेकर अब वापस नॉर्मल प्राइस पे ट्रेड करना शुरू कर चुका है। वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Syncom Formulations आठ रुपये से भी कम कीमत का ये शेयर है। एक महीने में तकरीबन ढाई परसेंट की तेजी है। तेजी बनी थी आठ रुपये पैंसठ पैसे पर गया, लेकिन एक ही झटके में टूट गया और वापस वहीं पर पहुंच चुका है। एक साल में अगर आप देखोगे तो बाईस प्रतिशत की गिरावट है, बाईस प्रतिशत की। हालांकि बीच में भी एक बड़ा शूटअप आया जरूर था, यहाँ पर अगर आप देखो तो अट्ठारह उन्नीस तक गया था ये, लेकिन बाद में टूट कर ऐसी भी गिरावट आई कि साढ़े छह रुपए से भी नीचे चला गया, दोबारा तेजी पकड़ी, अब लंबे समय से टूट ही रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। लेकिन पांच साल का अगर, अगर आप ग्राफ देखोगे तो ये पेनी स्टॉक था। दो हज़ार उन्नीस तक अगर आप देखोगे तो जो इसका शेयर प्राइस था वो एक रुपए से भी कम था। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो यहाँ पर मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी, अगर आप चाहो तो मेरे दो तीन साल पुराने वीडियो को भी चेक कर सकते हो। एक रुपए से भी कम कीमत का जब ये शेयर था, डेफिनेटली मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी वहां पर। उसके बाद हमने एक बहुत बड़ी रफ्तार देखी, काफ़ी बड़ी रफ्तार हमने देखी और कोविड के वक्त भी काफ़ी बड़ी तेज़ी की शुरुआत हुई थी। यहाँ पर जो असली तेज़ी की शुरुआत हुई थी वो कोविड के वक्त थी। ये साठ पैसे का शेयर था, कोविड में जब सब टूट रहा था ये तेज़ी दिखाता हुआ ढाई रुपए तक पहुंच गया। फिर थोड़ी सी करेक्शन आया, फिर वापस थोड़ा सा तेज़ी दिखाई, फिर थोड़ा सा करेक्शन आया, फिर वापस तेज़ी दिखाई, करेक्शन आया, वापस तेज़ी दिखाई और अच्छी खासी रफ्तार पे बैठ गया। लेकिन उसके बाद जो एक्सपेक्टेड था वही हुआ, शेयर प्राइस में गिरावट आई क्योंकि इनके प्रॉफिट्स में भी गिरावट हमें देखने को मिली। माइक्रो कैप कंपनी है ये, सात सौ पचपन करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखेंगे तो बहुत कम है, मुश्किल से आठ से नौ लाख का ही वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। और जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि इनके रेवेन्यू में अच्छी शूटअप थी, इनके प्रॉफिट में तेजी थी, लेकिन पिछले क्वार्टर में इनका रेवेन्यू सिर्फ पचास करोड़ में सिमट गया, सॉरी इनका रेवेन्यू पचास करोड़ में सिमट गया और प्रॉफिट जो था वो तीन करोड़ अट्ठासी लाख में सिमट गया, जो कि कम था क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में साढ़े पांच करोड़ का मुनाफा था, उससे पहले और भी ज्यादा था। लेकिन जून क्वार्टर में कुछ ऐसा धमाका जरूर हुआ कि प्रमोटर ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीद ली। 46.12% की प्रमोटर की होल्डिंग 50.57% पर आ गई, 4.45% की क्वांटिटी प्रमोटर ने बढ़ा दी अपनी।
हालांकि एफ आईल्स और म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी के पास कुछ भी नहीं है, प्रमोटर का एक भी शेयर यहाँ पर गिरवी नहीं है। Syncom Formulations के बारे में अगर हम देखेंगे तो according to money control user सत्रह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेच दो और तिरासी परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। इतना ही नहीं, अगर हम कंपनी को लेकर देखें तो जैसे कि मैंने पहले कहा कि रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेजी आई थी, लेकिन अब वापस से कम होते नजर आ रहे हैं और अभी भी पचास करोड़ का ही पहले क्वार्टर में रहा, जो कि और कम हो सकता है। प्रॉफिट की भी अगर आप बात करें तो प्रॉफिट में भी यही हाल था, आठ करोड़ का प्रॉफिट उनतीस करोड़ पर चला गया एक ही साल में, कोविड वाले वक्त में मैं बात कर रहा हूं ये। बाद में ये उन्नीस करोड़ पर आया, अभी और कम हो सकता है क्योंकि पहले ही क्वार्टर में चार करोड़ से भी कम का रहा है। एवरेज भी निकालेंगे तो चौदह से पंद्रह करोड़ की बनती है अगर इसको मेंटेन भी कर पाते हैं तो। सिनकॉम में अगर आप देखोगे तो सिनकॉम में खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। हालांकि डिविडेंड कुछ खास अच्छा पे नहीं कर रहा है। सैंतीस का पी है जो कि सेक्टर पी पैंतीस के से भी अभी भी थोड़ी सा ज्यादा है। मतलब इतने बड़े करेक्शन के बावजूद भी थोड़ा सा महंगा तो है, उतना सस्ता भी नहीं है ये, थोड़ा सा महंगा जरूर है। और लॉन्ग टर्म में पैसा बना है, जाहिर सी बात है पेनी स्टॉक था, एक रुपये से भी कम कीमत पर था, तो अभी भी आठ रुपये का कोई अच्छा पैसा तो कह ही सकते हो आपकी बना है यहाँ पर। नुकसान उनको है जिनकी बाइंग पंद्रह रुपये से ऊपर की थी या फिर दस रुपये से ऊपर की भी जिनकी थी, उन सबका नुकसान है यहाँ पर। आठ रुपये नौ रुपये के ऊपर जिनकी बाइंग थी सबका लॉस है। यहाँ पर रिटेल के पास देखा जाए तो thirty six point eight six percent की होल्डिंग है रिटेल इन्वेस्टर के पास। सिनकॉम की ये वेबसाइट है, अगर आप इनकी वेबसाइट पे चले जाओगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनी कई सारी छोटी-छोटी चीज़ें बनाती है। Formulation, packaging material, raw material, export, surgical की भी अगर आप बात करो तो कई सारे सर्जिकल इक्विपमेंट जो होते हैं और इवन एडल्ट डायपर भी कंपनी बनाती है। सर्जिकल इक्विपमेंट में अगर आप बात करो तो उसमें जो इंजेक्शन वगैरह होते हैं वो कंपनी बनाती है, सर्जिकल टेप होती है वो बनाती है कंपनी, सिरिंज की आप बात कर लो, ग्लव्स वगैरह की बात करो, वो ये कंपनी बनाती है। बहुत छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें हैं जो कंपनी बनाती है। पैकेजिंग मटेरियल में भी अगर आप देखो तो डेफिनेटली जो भी दवाइयाँ होती है, सिरप होती है, उसको पैक करने के लिए कार्टन इस्तेमाल किए जाते हैं, ट्यूब वगैरह इस्तेमाल की जाती है, बोतल वगैरह इस्तेमाल की जाती है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें ये कंपनी बनाती है, बहुत छोटी और बहुत छोटी और बेसिक चीज़ें बनाती है। और इनके जो क्लाइंट हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े हैं, फार्मा इंडस्ट्रीज़ के दिग्गज जो हैं वो इनके क्लाइंट्स हैं। सिनकॉम में अगर आप देखोगे तो फॉर्मुलेशन में भी कई कुछ दवाइयाँ भी कंपनियां बनाती है, ऐसा नहीं कि दवाइयाँ नहीं बनाती, कुछ फॉर्मुलेशन वाली दवाइयाँ भी कंपनी बनाती है, कुछ सिरप भी कंपनी बनाती है। और चाहे हम बात करने जाए यहाँ पर कई सारी चीज़ें, डोलोक्राफ्ट की बात करें या फिर टैबलेट्स वगैरह की बात करें, स्प्रे की बात करें, लेकिन हालांकि जो कंजम्पशन है इनका वो बहुत कम है और उससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी बिजनेस कई सारे करती है, लेकिन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो मुश्किल से, वो मुश्किल से आपको देखने को मिलता है आ, साल भर का दो सौ करोड़।
ठीक है, और प्रॉफिट और भी कम है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हो कि हाँ थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर है ये, लेकिन फिर भी पेनी स्टॉक है और जाहिर सी बात है कोई एक वजह है जिसकी वजह से ही ये पेनी स्टॉक है। लेकिन हाँ, होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ी ज़रूर है प्रमोटर की। अभी सितंबर क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न आई नहीं है और यहाँ पर देखना इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि प्रमोटर जो है वो लगातार खरीदारी यहाँ पर कर रहे हैं। जैसे कि 44% की होल्डिंग जो थी पहले सितंबर 2021 तक, मार्च आते आते वो 46 पे चली गई और जून आते आते वो 50% से भी ज़्यादा चली गई। मतलब प्रमोटर लगातार खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में तो गिरावट ही है। मतलब प्रमोटर ने जो खरीदा है वो कह सकते हो कि महंगे दाम पे खरीदा है, महंगे दाम पे प्रमोटर ने खरीदारी भी करी हुई है। तो देखो Syncom Formulations मेरे हिसाब से छोटी सी कंपनी ज़रूर है, लेकिन एक सपोर्ट लेवल की जहां तक मैं बात करूं तो सात रुपए के नीचे का जो लेवल है वो मुझे पसंद आता है यहाँ पर, कि अगर आपको ये शेयर मिलता है छः रुपए के आसपास, ठीक है, छः साढ़े छः रुपए के आसपास अगर ये आपको मिलता है तो वहाँ पर खरीदारी के मौके बन सकते हैं। और खरीदारी करी है तो बने रहो। और लॉन्ग टर्म के लिए अभी मैं कहूँगा कि इसका सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स को देखना ज़रूरी है, क्योंकि लगातार इनका प्रॉफिट भी देखो, रेवेन्यू भी देखो तो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी ये दिखा रहा है। एटलीस्ट स्टेबल होना ज़रूरी है और अगर वो होगा सितंबर क्वार्टर में तो एक बहुत अच्छी बात होगी इस कंपनी के लिए। तो खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहां तक बात है, साढ़े छः रुपए के लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Syncom Formulations के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.